नमस्कार मित्रों, आज आपका स्वागत है आपकी channel add value to lives में। और आज हम बात कर रहे हैं लोक व्यवहार पे। दो शब्द हैं, लोक और व्यवहार। लोक माने पब्लिक, जनता, और व्यवहार माने आपका व्यवहार जो वार्तालाप से हो सकता है, जो बिना वार्तालाप के भी हो सकता है। अब आपका जो जन्म से लेके मरण तक लोगों से व्यवहार पड़ेगा, लोगों से काम पड़ेगा, लोगों को आपसे काम पड़ेगा। और ये जो बात एक है वो है कम्युनिकेशन या बात से, और दूसरी बात है आपके एक्टिविटी से, एक्शन से या इन एक्शन से, कि अगर आप कुछ एक्शन करते हो या नहीं करते हो वो भी एक एक्शन है। अब लोगों से व्यवहार, लोगों से तालमेल, लोगों से एक लेन देन वाला जो हिसाब है वो हमें करना करना और करना ही पड़ता है, इसका कोई ऑप्शन नहीं है। अगर आप जंगलों में हो या पहाड़ों पे हो बात अलग है, पर अगर नॉर्मल सोशल लाइफ जी रहे हो तो आपको लोगों से इंटरैक्शन करना ही पड़ेगा या लोगों को आपसे इंटरैक्शन करना पड़ेगा। तो अगर करना पड़ेगा या करना ही है तो अच्छे तरीके से क्यों ना करें, अच्छे तरीके से हम क्यों अपना डेली रूटीन जो है, रोज़ का जो व्यवहार है या रोज़ का जो काम है उसको हम अच्छा क्यों ना करें। तो आए चले हम सीधी आ, बात करते हैं अपने पॉइंट के ऊपर। अब ये कुछ नियम हैं या गाइडेंस हैं जो आपने फॉलो करने हैं और आपने इसके ऊपर काम करना है और आपने अपने आप को, अपने व्यवहार को, अपने वार्तालाप को, अपनी बातों को इम्प्रूव करना है। अब पहली जो बात है वो है कि लोगों को संभालने की तकनीक। अब लोगों को अगर आपने संभालना है तो अपने आप को पहले करेक्ट करना है, अपने आप को इम्प्रूव करना है, अपने आप को सुधारना है। उसके लिए तीन छोटे छोटे नियम हैं, वो है, एक, आलोचना ना करें। आप आ, किसी की अगर आलोचना करते हो तो वो सुनने वाले व्यक्ति को अच्छा नहीं लगेगा। अब यही कोई अगर आपकी कोई आलोचना करता है तो आपको कैसा लगेगा। दूसरा, निंदा मत कीजिए। आप निंदा अगर करते हो तो फिर भी एक नेगेटिव माइंड आप शेयर करते हो शब्दों के माध्यम से, जो सही नहीं है। तीसरा, शिकायत, कंप्लेन्स ना करें। अब ये तीनों चीजें जो हैं ये क्या कहती हैं, अगर आपने मान लो आलोचना की या किसी की निंदा की या कोई कंप्लेन की, तो यदि आपने उस व्यक्ति के चेहरे पे की, फेस टू फेस की, या उस व्यक्ति के या उसके चलन के बारे में किसी तीसरे व्यक्ति को बात की, अब आपने बात तो करते कर गए, अब होगा क्या इससे, अगले की तो जो इंप्रेशन बनी ना ही बनी, आपकी इंप्रेशन जरूर से घट जाएगी। अगला जो सुनने वाला सोचने वाला बंदा है वो ये कहेगा कि भाई इसके तो जब देखो तब मुंह से यही आता है कि नेगेटिव बात करता है और वो भी तीसरे के बारे में बात करता है, तो अगर मैं इसकी बात सुन रहा हूं तो कहीं ना कहीं ऐसा होगा कि ये मेरे बारे में भी किसी और को बात कर रहा होगा। तो इस तरीके से एक एक करके हर एक व्यक्ति आपसे दूर हो जाएगा और हम ये नहीं चाहते। हम चाहते हैं हमारे संग लोग और जुड़े, हमारे साथ जो लोग हैं उनके साथ में हमारी जो रिलेशनशिप है, जो व्यवहार है वो अच्छा हो, मजबूत हो और बहुत स्मूथ हो। अब होता क्या है कि ये जो इम्प्रेशन या एक एक पर्सनालिटी को डेवलप करना है वो क्यों ज़रूरी है? क्योंकि हमने लोगों से लेन देन करना होता है, लोगों ने हमसे लेन देन करना होता है। अगर आज मैंने आपका काम किया तो कहीं ना कहीं एक प्रॉपर लेवल के व्यवहार में आप भी मेरा काम करोगे। तो ये लेन देन से ही दुनिया चलती है। इसके बाद हम चलते हैं कि अब आप जैसे लोगों से बातचीत करते हो तो लोगों के बारे में, लोगों के वर्तन के, लाइकिंग के, डिसलाइकिंग के बारे में आप एक इंटरेस्ट रखें। उनके लाइफ में, उनके डे टू डे हिसाब किताब में उसकी एक रुचि आप रखें, आप उनको सुने, आप उनको उनको एक ये फीलिंग आनी चाहिए कि भाई ये व्यक्ति है जो आ, मेरे बारे में सोचता है, मेरे बारे में चिंतन करता है। जब ये ख्याल उसको आएगा, जब ये विचार उसके दिमाग में आएगा तो उसका भी रिस्पॉन्स आपके प्रति अच्छा हो जाएगा, उसका भी रिस्पॉन्स आपके प्रति एक जवाबदारी वाला हो जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं मुस्कुराने की। अब मुस्कुराना जो है वो एक कीमती, बहुत कीमती आभूषण है जो फ्री में हमें मिलता है और हम उसको फ्री में यूज कर सकते हैं। इसकी कोई कीमत नहीं है, कोई दाम नहीं है इसके। और ये आपकी जो एक फेस वैल्यू है, आपकी जो एक आ, एक आपकी खुद की जो पर्सनालिटी है उसको काफी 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 इम्प्रूव करता है। तो हमेशा मुस्कुराते रहिए। हाँ, सावधानी यहाँ बरतें, जहां पे नहीं मुस्कुराना है वहां पे बिल्कुल ना मुस्कुराएं। मान लो अगर आप किसी की मैयत में जा रहे हो या कोई मर गया है और वहां पे जाके आपने मुस्कुराना शुरू किया तो लोग आपको पागल समझेंगे, शायद गाली गलौज भी कर दें। तो ऐसी कुछ सिचुएशंस में मुस्कुराना सही नहीं है। बाकी normal day to day life में मुस्कुराते रहना चाहिए। इसके बाद अब मैं अगर आपको आपके नाम से करूं तो आप एकदम से सुनोगे, आप एकदम से ध्यान दोगे। तो नाम जो है किसी भी व्यक्ति का, वो उसके लिए बहुत ही बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण, प्यारा और उसके हृदय के करीब होता है। तो आपको क्या करना है कि वो जो नाम है, वो जो मधुर संगीत है जो वो सुनने वाले को अच्छा लगता है, वो आपको अच्छी तरीके से याद रखना है कि इस व्यक्ति का ये नाम है। और हो सके तो नाम के आगे भी एक दो चीजें उसकी आप उससे ध्यान में रखें, और जब आप उससे बात करें तो सीधा पहले नाम से उसे संबोधें या उससे आप रेफर करें। वो ज़रूर से आपको याद रखेगा और वो ज़रूर से आपको रेस्पेक्टफुली रिस्पॉन्ड करेगा। उसके बाद बात करते हैं कि एक आप अच्छे श्रोता बने, एक आप अच्छा सा सुनने वाला व्यक्ति बने। अब होता क्या है व्यवहार में, हर किसी को ये होता है कि मैं लोगों को कहूं और लोग मेरी बात सुने। ये हर एक व्यक्ति के मन में, दिल में और व्यवहार में होता है। अब इसके विपरीत अगर आप आप सुनने वाले व्यक्ति हो गए तो देखो कितना फर्क पड़ेगा कि वो व्यक्ति जो है जिससे आप बात कर रहे हो, उसको अगर आप ध्यान दे करके सुन रहे हो तो वो अपनी सारी बात आपको कहेगा। अब इसकी दो चीजें, एक ये नहीं है कि बैठे बैठे टाइम पास करना है। जितना सब्जेक्ट या जितना विषय वाला वार्तालाप है उसमें आपने क्या करना है, आपने एक इस तरीके से प्रश्न पूछना है कि बस आपने प्रश्न पूछा ही है और अगले ने अपने बात करना शुरू कर दिया। तो इससे होगा क्या कि वो व्यक्ति भी आप में इंटरेस्ट इस तरीके से लेगा कि ये एक व्यक्ति है जो मुझे पूछता है, मेरी चिंता करता है और मैं जितना बोलता हूँ ये सुनता है और समझता है। तो इस तरीके से एक रिलेशनशिप आपकी अच्छी होगी, बेटर होगी, स्ट्रॉन्गर होगी। उसके बाद उस सामने वाले व्यक्ति के हितों के बारे में आप सोचें, उसकी बेहतरी के बारे में आप सोचें, उसके पॉजिटिव्स और उसकी मीनिंगफुल व्यवहारिकता के बारे में सोचें। तो उस व्यक्ति को ये एक फीलिंग आएगी कि अगला मेरे फायदे के बारे में सोचता है, अगला मेरे ही बेटरमेंट के बारे में सोचता है, ये व्यक्ति बहुत अच्छा है। और जब उसके मन में, दिल में ये फीलिंग आपके लिए आ गई, ऑटोमेटिकली वो आपके नजदीक, आपके करीब आता रहे आएगा। दूसरा, उस व्यक्ति को आप ऐसा एहसास कराइए, ऐसा भाव उसको दिलाइए कि वो बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति है और वो एक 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 बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति है। और ये जो फीलिंग दिलानी है आपने या ये जो भाव दिलाना है वो बहुत ईमानदारी से दिलाना है, बहुत एक ऑनेस्टी से दिलाना है। ये नहीं सिर्फ दिखावे के लिए करें, क्योंकि दिखावा जो होता है वो बहुत शॉर्ट टर्म का होता है, शॉर्ट लाइफ का होता है, और जैसे ही टूटेगा वो व्यक्ति समझ जाएगा कि ये तो सिर्फ अपने मतलब के लिए मुझसे ऐसे ही अच्छे अच्छे मस्के वाली बातें कर रहा था, पर सही मायने में इसे इसको मेरे बारे में कोई कुछ पड़ी नहीं है। अब उसके बाद अगर आप लोगों को अपने आपके सोच के तरीके से जीतना चाहते हैं तो यहाँ पे कुछ नियम हैं जो आ, बहुत फायदे के हैं, बहुत काम के हैं। अब किसी तर्क में या किसी आर्ग्यूमेंट में आ, अगर आपको बचना है, आपको जीतना है, तो सबसे पहले एक काम का कोशिश ये करिए कि वो आर्ग्यूमेंट में आप उतरे ही नहीं। अगर आप उतरोगे नहीं आर्ग्यूमेंट में, किसी से तर्क वितर्क में ज्यादा नहीं उतरोगे, तो वो आर्ग्यूमेंट आगे बढ़ेगी नहीं, आप उसे बचे रहोगे। अब कहीं बात हो भी जाती है तो दूसरे व्यक्ति की जो बात है, जो राय है, जो उसका ओपिनियन है, उसको आप रिस्पेक्ट करें, उसको आप सम, उसको आप सम्मान दें और कभी ये नहीं कहें कि भाई भाई आप गलत हो या आपकी बात गलत है, तो वो वो उसका ईगो हर्ट हो जाएगा, उसके दिमाग में एक नेगेटिव आपने एक हल्की सी चोट पहुंचा दी कि भाई ये व्यक्ति तो मतलब मेरी या मेरी बात की या सोच की कोई कीमत ही नहीं करता। तो ऐसे सीधा फेस पे आप इस तरीके से बात नहीं करोगे। उसके बाद अगर आप खुद कहीं पे गलत हो, आपकी बात कहीं गलत है, आपका व्यवहार कहीं गलत है, तो उसको आप immediately immediately very positively accept कर लोगे उस व्यक्ति या उस ग्रुप के सामने कि भाई ये मेरी गलती यहाँ पे मुझे फील हो गया, मुझे मेरी गलती है, मेरी सोच में गलती है, मेरे कहने में गलती है, मैं अपनी गलती स्वीकारता हूँ और इसको मैं यहाँ पे सुधारता हूँ। उसके बाद जब आप लोगों से मिलते हो तो एक दोस्ती के एंगल से आप अपना व्यवहार शुरू करो। जैसे नए किसी व्यक्ति से मिलते हो तो वो आपका दोस्त है, वो आपका दोस्त बन सकता है। इस तरीके से आप उसके साथ में आप अपना अपना व्यवहार शुरू करो। कहीं ना कहीं उस व्यक्ति को लगेगा कि मैं आज एक बहुत स्टैंडर्ड व्यक्ति को मिल रहा हूं या मैं एक बहुत अच्छे व्यक्ति को मिल रहा हूं या मिला हूं। दूसरे व्यक्ति को अपने आप, अगर आप चाहते हो कि आपकी बात में वो अगर हाँ कहे, तो आप बातों को इस तरीके से रखें उसके सामने कि वो हाँ करता रहे या हाँ कहे। अब वो बात, शब्द जो हैं आपके, वो आगे पीछे आप सेट कर सकते हो इस तरीके से अगले व्यक्ति को हाँ कहने में अच्छा लगे, भले ही वो ना चाहे पर उसको पता है कि वो बात में मान रहा है आपकी या आपकी बात को अग्री कर रहा है और वो हाँ कहता हुआ चलेगा। अब यही करते हुए अगले व्यक्ति को आपने बात करने का मौका देना है, बात करने की अपॉर्चुनिटी देनी है और उसको ये आ, इस तरीके से बात करके, उस तरीके से उसका हाँ हामी भरवा के उसके मुख से आप जो चाहते हो वो बात उसके मुंह से आप निकलवाओ। और वो अगर खुद का भी अगर विचार रखता है तो आप उसके विचारों को इस तरीके से रिस्पेक्टफुली अप्रिशिएट करें और उसको ये एक भाव दिलाएं कि भाई उसका विचार जो है वो सर्वश्रेष्ठ है और ये विचार उसी का है।
तो वो उस उसको मतलब कितना अच्छा लगेगा उस व्यक्ति को कि देखो ये बात मेरी, ये बंदा मेरी बात सुन भी रहा है, समझ भी रहा है और अप्रिशिएट भी कर रहा है और अग्री भी कर रहा है कि ये मेरा विचार और ये मेरे से अग्री करके he is acknowledging, वो मतलब वो उस, उसका कोई पार नहीं होगा। अब आ, इसके बाद हम बात करते हैं कि व्यक्ति, सामने वाली जो व्यक्ति है उसका जो दृष्टिकोण है, उस दृष्टिकोण से भी हमने पूरी एक ईमानदारी से देखने का एक अटेम्प्ट करना चाहिए, एक बार मेहनत करनी चाहिए। हम अपनी ही विचारधारा से, हम अपने दृष्टिकोण पे ज़्यादा अड़ के बात ना करें या अड़ के बात ना करें तो क्या होगा कि हम अगले की जब दृष्टिकोण समझेंगे तो हमको उसकी सोच से भी पता चलेगा और हम बीच का रास्ता या बीच की बात जो है वो अच्छी तरीके से निकाल सकते हैं, रिकंसाइल कर सकते हैं। और जब आप बात करो तो बातों में अच्छे शब्दों का प्रयोग करो। आपकी जो बात की जो आवाज है, जो शब्दों को आवाज से जो रखते हो, उसका टोन जो है वो आप ऊपर नीचे करो। तीसरा, आप उसमें इमोशंस जो हैं आपके, जो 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 रस होता है बात का या मुख का या एक आवाज का या एक लहजे का, वो आप रखें तो अगले को एक फील होगा कि यार ये बंदा सिर्फ रटा रटाया हुआ नहीं बात कर रहा, ये पूरे एक भाव से बात कर रहा है, एक नरमी से बात कर रहा है, एक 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 अच्छे तरीके से बात कर रहा है। तो होगा क्या कि उसकी भी वार्तालाप करने की जो इच्छा है, उसकी भी जो वार्तालाप की क्वालिटी की जो एक एंगल है, एक बढ़ाव है, वो अच्छा हो जाएगा, वो बढ़ जाएगा। तो इस पूरे हिसाब किताब में हुआ ये कि आपकी जो बातचीत है, कॉन्वर्जेशन है, जो व्यवहार है, वो बढ़ेगा, वो इम्प्रूव होगा। लास्ट में अब दो तीन नियम और मैं बता दूं आपको जो आपको बहुत फायदा कराएंगे, बहुत काम कराएंगे। एक कि आप अगले की प्रशंसा और पूरी ईमानदारी से प्रशंसा करें, सिर्फ कहने के लिए, दिखावे के लिए खोखली प्रशंसा ना करें। आप एक अच्छी तरीके से, एक अच्छे शब्दों में, अच्छे लहजे में प्रशंसा अगले की करें। दूसरे लोगों की गलतियों को दूसरे लोगों की गलतियों को आप ध्यान दें, देखें, पर ज्यादा जताएं नहीं या जताएं नहीं। आप धीरे से उनको एकांत में या एक अलग जगह पे जा करके उस तरीके से बता दें कि भाई ये आपकी गलती मुझे ऐसे लग रही है, मैंने आपको बताया, अब देख लो, अगर आप पब्लिक के सामने सुधार सकते हो तो सुधार लो, ऐसा मेरा मानना है। तो उस व्यक्ति को भी कहीं ना कहीं लगेगा कि अगर ये व्यक्ति चाहता तो मेरी खिल्ली उड़ा सकता था इतने लोगों के बीच में, पर इसने मुझे कहीं साइड में ले करके मेरी गलती के तरफ मेरा ध्यान ले गया, तो कहीं ना कहीं इस व्यक्ति की बात में सत्य है। वो भी एक दूसरे तीसरे एंगल से सोचना शुरू करेगा। लास्ट में इस तरीके से चेहरा बचाने के अगर सिचुएशन है नहीं है तो आप सीधे ही गलत कहने की बजाय आप अच्छे शब्दों में सवाल पूछ सकते हो कि भाई अगर आपने ये कहा, इसको अगर आप ऐसे नहीं ऐसे देखो या इसको ऐसे नहीं ऐसे कहो तो आपका क्या विचार होगा। तो आपने सबके सामने उसको एक सोच दी, उसको एक विचार दिया, एक अलग विचार दिया जिसके ऊपर वो इमीडिएटली सोचेगा, इमीडिएटली कहीं ना कहीं उसका दिमाग और काम करना शुरू करेगा, एक रिकंसाइल करेगा कि भाई मैं जो कह गया या भाई जो कह रहा है वो बात में कहीं फर्क है या नहीं है। तो ये सारी नियम या ये सारी बातें हैं जो आप अगर लोक व्यवहार में ध्यान में लाते हो, अपने अमल में लाते हो, उसको इसके ऊपर आप काम करते हो, तो पक्की बात यह है कि आपका व्यवहार जो है, आपके व्यवहार की क्वालिटी जो है, आपके व्यवहार के जो रीच है लोगों तक या अलग-अलग लोगों तक आपका नेटवर्क बनेगा और बढ़ेगा भी। और ये सारे जो नियम हैं या ये सारी जो बातें हैं जो पॉइंट वाइज मैंने बताई हैं, ये मैंने dale carnegie साहब की जो बुक है how to win friends and influence people, इस बुक से उठाया है। अब ये बुक जो है, ये बुक लिखी गई है तकरीबन आज से अस्सी नब्बे साल पहले, और ये बुक आज भी उतनी ही रेलेवेंट है, उतनी ही एप्लीकेबल है जितनी जब लिखी गई थी, और आने वाले दिनों में भी ये रेलेवेंट रहेगी, क्योंकि हमने लोगों के साथ में व्यवहार करना पड़ता है, करना ज़रूरी है, और आगे बढ़ने के लिए लोगों के साथ में रह करके आगे बढ़ना ज़रूरी है। अब ज़रूरी नहीं है आप ऑनलाइन पे अगर बात कर रहे हो तो ऑनलाइन पे अगर कुछ काम कर रहे हो, आपको लोगों से बातचीत करने का डे टू डे में ज़रूरत नहीं पड़ती, बट कहीं ना कहीं आपका जो ऑनलाइन का काम है वो किसके लिए कर रहे हो, लोगों के लिए कर रहे हो ना। जब लोग उसको देखेंगे, पढ़ेंगे, सुनेंगे या आपके गाइड किए हुए रास्तों पे चलेंगे या आपसे सामान लेंगे या आपकी सर्विसेज लेंगे, तभी तो वो एक व्यवहार पूरा होगा, उसकी साइकिल एक पूरी होगी। तो इसी के साथ मैं ये वीडियो यहाँ पे समाप्त करता हूँ। पर जाने के पहले मैं आपसे कुछ रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज आप इस वीडियो को लाइक करें। इस वीडियो में आपको क्या अच्छा लगा या क्या अच्छा नहीं लगा इसके बारे में कमेंट्स में लिखें। आपके अगर कोई और सवाल हो या कोई और पॉइंट हो आप कमेंट्स में लिखें। इसके अलावा आपको अगर कोई और बुक के बारे में जानना हो तो आप उस बुक के बारे में लिखें कमेंट्स में। मैं कोशिश करूंगा कि उस बुक के बारे में और उस बुक की लिखावट के बारे में जानकारी प्राप्त करूं और वही जानकारी आपके समक्ष रखूं, तब आप उसके बारे में सुन के समझ के फिर निर्णय लें कि अगर आप आपने वो बुक लेनी है या नहीं लेनी है। फिर आ, आप मेरी चैनल को भी सब्सक्राइब करें, जो बेल आइकन है उसको भी दबाएं ताकि मेरा जो अगला वीडियो हो वो आपके समक्ष आए और आप उस वीडियो को सुने और आपके जीवन में कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव इम्पैक्ट आए। मेरी ये कोशिश है रहेगी कि मैं मेरे काम से अपने आसपास के लोग जो है या दूर बैठे हैं, जो इंटरनेट के माध्यम से मुझे सुन रहे हैं या मेरा काम देख रहे हैं, उनके लाइफ जीवन में मैं एक पॉजिटिव इम्पैक्ट ले आऊं और यही मेरी एक सार्थकता होगी। तो धन्यवाद मित्रों, आपका हर दिन अच्छा हो, इसी के साथ शुभ मंगल कामना। धन्यवाद।